Hello everyone, TikLES ACADEMY OF MATHS YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। आज के वीडियो में INTEGRAL CALCULUS ये यूनिट को हम आगे बढ़ाएंगे। इसमें beta gamma function का एक प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे और ये आज INTEGRAL CALCULUS का 29th लेक्चर है। तो देखिए जो प्रॉब्लम आज हमें सॉल्व करना है वो आपके सामने है। क्वेश्चन में क्या लिखा है वो हम पढ़ेंगे। क्वेश्चन में लिखा है इवेल्युएट इंटीग्रल 0 टू 1 ब्रैकेट में है 1 minus x cube to the power minus one by two into d x. तो चलो हम ये प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे और ये प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए आपको beta gamma function के फार्मूलेस का यूज करना है। इसके पहले हमने beta gamma function के स्टार्टिंग के लेक्चर्स में सभी इसके फार्मूलेस बताए थे, वो वीडियोस आपको देख लेना चाहिए, उससे आपका beta gamma function का पूरा बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। तो चलो हम ये प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे। सबसे पहले हम क्या करेंगे, सबसे पहले ये गिवन इंटीग्रल को beta फंक्शन के स्टैंडर्ड फॉर्म में कन्वर्ट करेंगे। क्या होता है स्टैंडर्ड फॉर्म, चलो आपको वो स्टैंडर्ड फॉर्म बता देते हैं। तो फार्मूला ऐसा है, that is beta function of m n equal to integral 0 to 1 x to the power m minus 1 into 1 minus x to the power n minus 1 into dx। देखो ये है beta फंक्शन का स्टैंडर्ड फार्मूला। हमें क्या करना है, सबसे पहले ये जो गिवन इंटीग्रल है, ये गिवन इंटीग्रल को हमें सबसे पहले ये स्टैंडर्ड फॉर्म में कन्वर्ट करना है। एक बार ये स्टैंडर्ड फॉर्म में आ जाता है तो फिर हम उसके जगह beta function of m n ऐसा लिख सकते हैं। और एक बार आपने ये लिख लिए तो फिर आप यहाँ पे beta gamma function का यूज करके उसको सॉल्व करेंगे। ठीक है, तो चलो अब इसको सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले एक काम करेंगे, ये जो गिवन इंटीग्रल है इसको हम एज अ आई ले लेंगे ताकि सॉल्व करने में आसानी हो। तो हम यहां पे लिख लेंगे लेट I equal to, ये गिवन इंटीग्रल क्या दिया है, दैट is 0 to 1 और ब्रैकेट में है 1 minus x cube to the power minus one by two into d x. ठीक है, तो इसको ये फॉर्म में कन्वर्ट करने के लिए सबसे पहले एक काम करेंगे। देखो यहाँ पे जो स्टैंडर्ड फॉर्म है उसमें क्या लिखा है, 1 माइनस एक्स, देखो ब्रैकेट में क्या है 1 माइनस एक्स, जबकि यहां पे क्या है 1 minus x cube, x cube है, ऐसा नहीं चलेगा, हमें 1 माइनस एक्स ओनली ऐसा चाहिए। तो हम क्या करेंगे, ये जो एक्स क्यूब है इसके जगह कोई और वेरिएबल ले लेंगे एज अ टी। तो हम यहां पे लिख लेंगे that is put x cube equal to t, हम ऐसा पुट करेंगे। अब यहां से x का वैल्यू निकालो, x का वैल्यू यहां पे क्या होगा, तो यहां पे अगर आपको x निकालना है तो इसका क्यूब रूट करना पड़ेगा, तो ये हो जाएगा that is t to the power one by three, it means हमने t का क्यूब रूट करे। ठीक है, और अब क्या करो, इसको डिफरेंशिएट करो, तो x का डिफरेंशिएशन dx और राइट साइड में t to the power one by three का डिफरेंशिएशन क्या होगा, तो ये हम यहां लिख लेंगे one by three t to the power one by three minus one, वो हो जाएगा माइनस टू बाई थ्री इस तरह से, और t का हो जाएगा dt।
देखो यहाँ पे हमने फार्मूला कौन सा अप्लाई किया, देखो फार्मूला सिंपल है, दैट इज जैसे d by d t of t to the power n, ये होगा n t to the power n minus one, ये फार्मूला हमने यूज किए, ठीक है। T to the power n के फॉर्म में अगर है तो n t to the power n minus one, तो यहाँ पे वही करना है। देखो टी टू द पावर ये t, t to the power n के फॉर्म में है तो n t to the power n minus one यानी one by three minus one करो तो माइनस टू बाई थ्री ऐसा आता है। इस तरह से हमने डिफरेंशिएट कर लिए। और अब लिमिट, यहाँ पे लिमिट जो है वो x की है लिमिट, हमें इसको t के फॉर्म में पुट करना है तो t की लिमिट यहाँ पे तैयार करो। तो देखो t की लिमिट यहाँ पे क्या बनती है, तो, तो देखो x का लोअर लिमिट क्या है जीरो और x का अपर लिमिट क्या है वन। तो यहाँ पे x का लोअर लिमिट जीरो है, x का अपर लिमिट वन है। तो जब x का लोअर लिमिट जीरो है तो ऐसे में t का लोअर लिमिट क्या होगा वो हमें फाइंड आउट करना है, और t का अपर लिमिट क्या होगा वो भी हमें फाइंड आउट करना है। तो क्या करो, ये जो x का वैल्यू है जीरो और वन, इसको उठा के ये इक्वेशन में पुट करो, ये जो है ना that is x cube equal to t, t, इसमें पुट करो तो पता चल जाएगा कि t का वैल्यू हमें क्या मिलता है। तो जब x का वैल्यू जीरो है तो इसमें जीरो पुट करो, तो जीरो का क्यूब जीरो, तो t का वैल्यू भी जीरो हो जाएगा। तो ये हम t का लोअर लिमिट लिख लेंगे जीरो, ठीक है। और जब x का वैल्यू वन है तो यहाँ पे वन पुट करो, वन क्यूब क्या होता है वन, तो t का वैल्यू भी वन हो जाएगा। तो ये हमने यहाँ पे अपर लिमिट लोअर लिमिट तैयार कर लिए, ठीक है। ये जो जीरो है ये है लोअर लिमिट और ये जो वन आया है ये है अपर लिमिट, इस तरह से, ठीक है। और अब फाइनली चलो रिप्लेसमेंट पूरा इसमें कर लेंगे, तो देखते हैं ये क्या बनता है। तो ये हम यहाँ लिख लेंगे, so therefore I equal to integral, उसका लिमिट जीरो टू वन ऐसे ही रहेगा क्योंकि ये जो लिमिट था ये आ, आ, ये x का था जीरो टू वन, यहाँ पे हमने t का लिमिट फाइंड आउट कर लिया है, ये भी जीरो टू वन है, लोअर जीरो एंड अपर वन, तो ये हमने दे दिए। उसके बाद क्या लिखा है वन माइनस एक्स क्यूब, तो हम यहाँ लिख लेंगे वन माइनस टी, ठीक है ना, क्योंकि एक्स क्यूब की जगह हमें टी पुट करना है और उसका पा, पा, पावर है माइनस वन बाई टू, तो ये minus one by two as it is रखो। और यहाँ है डी एक्स, डी एक्स के जगह हमें क्या रखना है one by three t to the power minus two by three d t ऐसा रखना है, तो वो डी एक्स के जगह आएगा। तो ये हम यहाँ लिख लेंगे into one by three into t to the power minus two by three into d t, ठीक है। ये देखो जहां पे डी एक्स था, डी एक्स के जगह हमने ये डी एक्स का वैल्यू यहाँ पे लिख लिया है, ठीक है। ये एक्स क्यूब के जगह टी आना है तो ये चीज इंपॉर्टेंट है, और डी एक्स के जगह ये वैल्यू हमने पुट कर दिए, ये इंपॉर्टेंट है।
और अब फाइनली ये देखो पूरा जो इंटीग्रल है वो in the form of t बन गया, जबकि जो स्टार्टिंग का इंटीग्रल है वो in the form of x था। ये हमने in the form of t अगर तैयार किए तो अब इसको क्या करो, अब इसको beta function के स्टैंडर्ड फॉर्म में कन्वर्ट करो। beta function का डेफिनेशन जो स्टैंडर्ड फॉर्म है वो ये है। ये जो है ये in the form of x है। In the form of x तैयार करना जरूरी नहीं है, आप कोई भी अल्फाबेट के फॉर्म में तैयार करो कोई फर्क नहीं पड़ता। In the form of x बनाओ या in the form of y बनाओ या in the form of t बनाओ, जेड बनाओ, कोई भी अल्फाबेट हो सकता है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। ठीक है, तो हम चलो इसको in the form of t जो है इसको ये फॉर्म में कन्वर्ट कर लेंगे। सबसे पहले एक काम करो, कांस्टेंट टर्म को बाहर ले लो। तो ये जो वन बाई थ्री है ये सबसे पहले बाहर आएगा, तो ये हमने वन बाई थ्री बाहर ले लिए। ठीक है, integral zero to one as it is रखो, क्योंकि यहाँ पे भी जीरो टू वन है इसलिए जीरो टू वन। अब क्या करो इसके बाद, ये जो यहाँ पे देखो स्टैंडर्ड फॉर्म में x पहले है और वन माइनस एक्स बाद में है, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे ये जो t है t को पहले लिख लेंगे और ये वन माइनस टी को बाद में लिख लेंगे। तो ये हम यहां लिखेंगे ऐसा, that is t to the power minus two by three one minus t to the power minus one by two into d t. चलेगा? ओके, हमने ये टर्म को पहले लिखे और ये टर्म को बाद में लिखे क्योंकि स्टैंडर्ड फॉर्म में उसी तरह से है। लेकिन अभी भी चेक करो क्या ये पूरी तरह से स्टैंडर्ड फॉर्म में आ गया। इंटीग्रल जीरो टू वन मैच कर रहे हैं, ठीक है, यहाँ पे x to the power है, यहाँ t to the power है, यहाँ one minus x to the power है, यहाँ one minus t to the power है। तो कुछ कुछ चीजें तो मैच कर रही, लेकिन यहाँ पे कुछ कुछ चीजें मैच नहीं कर रही। वो क्या है, तो पावर यहाँ पे मैच नहीं कर रहा है। यहाँ जो पावर है वो m minus one के फॉर्म में है, यहाँ पे उस फॉर्म में नहीं है, और यहाँ n minus one में है, तो ये भी n minus one के फॉर्म में नहीं है। तो हम वो फॉर्म में कन्वर्ट कर लेंगे, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। देखो हम इसको ऐसे कन्वर्ट करेंगे, तो सबसे पहले वन बाई थ्री बाहर रखो, इंटीग्रल जीरो टू वन, ठीक है। अब ये t to the power minus two by three, इसका मतलब होता है t to the power one by three minus one. देखो इस तरह से ये स्टेप इंपॉर्टेंट है, यहां बच्चे गलती करते हैं, नंबर ऑफ स्टूडेंट्स से यहां गलती होती है। One by three minus one हमने लिखे माइनस टू बाई थ्री के जगह। अगर आप one by three minus one करो, क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करो, तो ये माइनस टू बाई थ्री ही आता है, ठीक है, ठीक है, हंड्रेड परसेंट आएगा। और अब ये जो ब्रैकेट है वन माइनस टी, ये एज it is रखो। अब यहां पे क्या लिखा है, यहां लिखा है minus one by two. Minus one by two अगर आपको एन माइनस वन के फॉर्म में तैयार करना है तो ये हो जाएगा that is one by two minus one, इस तरह से। और ये d t as it is रखो क्योंकि one by two minus one minus one by two होता है। तो फाइनली अब देखो ये जो पूरा फॉर्म है ये beta function के स्टैंडर्ड फॉर्म में आ चुका है। वो in the form of x था, ये in the form of t है। यहाँ पे m minus one है तो ये देखो m minus one, यहाँ m की वैल्यू है वन बाई थ्री और ये n minus one चाहिए तो यहाँ पे n minus one, देखो n का वैल्यू है वन बाई टू, तो m और n क्या है वो पता चल गया।
सो m का वैल्यू है यहाँ पे one by three and n का वैल्यू है वन बाई टू, ये कंफर्म है, ठीक है, ये फॉर्म से हमें पता चलता है। और अब स्टैंडर्ड फॉर्म में आ गया तो हमें क्या करना है, इसके जगह beta function of m n ऐसा लिख लेना है। तो चलो हम लिख लेंगे यहाँ पे वन बाई थ्री, ये बाहर एज it is रहेगा और अब ये पूरे इंटीग्रल की जगह हम लिख लेंगे beta function of that is one by three and one by two. ये हमने इस तरह से लिख लिए। अब इसको थोड़ा सा सॉल्व करो। कैसे सॉल्व करेंगे, तो यहाँ पे beta function gamma function का एक फार्मूला जो होता है उसका यूज कर लेंगे। फार्मूला क्या है, चलो फार्मूला बता देते हैं। फार्मूला ऐसा है, that is beta function of m n equal to that is gamma function of m into gamma function of n divided by gamma function of m plus n. ये फार्मूला है, ये फार्मूला आपको यूज करना है। देखो फार्मूलीज पता होना चाहिए, फार्मूलीज के ऊपर पूरा खेल होता है। फार्मूलीज अगर नहीं पता तो तुरंत अपने नोटबुक में लिख लिया करो। तो फार्मूला अब हमें वो यूज करना है gamma function of m gamma function of n. तो ये m है, ये n है, तो चलो हम लिखेंगे। ये जो बाहर वन बाई थ्री है वो एज it is रखो और अब इसके जगह आएगा gamma function of one by three, ठीक है, into gamma function of one by two divided by gamma function of यहां पे one by three plus one by two ऐसा, ठीक है। और अब इसको सॉल्व करो जहां तक ये सॉल्व हो रहा है। तो यहां पे gamma function of one by three, ये gamma function of one by three का कोई रिजल्ट नहीं मिलता है, ठीक है। तो ये gamma function of one by three को एज it is लिख लो। अगर आप ये gamma function के अंदर इसको सॉल्व करेंगे क्रॉस मल्टीप्लिकेशन से one by three plus one by two, तो वो हो जाता है five by six, five by six हो जाएगा gamma function of five by six. तो gamma function of five by six का भी कुछ नहीं हो सकता, लेकिन यहाँ gamma function of one by two लिखा है, इसके जगह रूट पाई ऐसा हम लिख सकते हैं। तो चलो हम वही करेंगे। तो यहाँ पे वन के जगह हम लिख लेंगे रूट पाई बाय थ्री, ठीक है, root pi by three into gamma function of यहाँ पे one by three divided by gamma function of five by six. यहां तक हमने आ गए। लेफ्ट साइड में हम आई लिख लेंगे, आई यानी गिवन इंटीग्रल, ठीक है, क्योंकि हमने यहाँ पे लिखा था लेट आई यानी गिवन इंटीग्रल। तो यहां तक हम आ चुके हैं और ये सॉल्व नहीं हो सकता। देखो ये जो लास्ट स्टेप है इसमें हमने क्या किया, ये gamma function of one by three as it is है, कुछ नहीं हो सकता इसका, ठीक है। ये जो डिनोमिनेटर में gamma function of one by three plus one by two है उसमें क्रॉस मल्टीप्लीकेशन किए, gamma function of five by six हुआ। ये gamma function of five by six का भी कुछ नहीं हो सकता, ठीक है। और ये जो gamma function of one by two है इसके जगह रूट पाई आ गया। फार्मूला लिख के देते हैं, फार्मूला ऐसा है that is gamma function of one by two, ये रूट पाई होता है। ये फार्मूला स्टैंडर्ड है, हमने फार्मूले के वीडियो में ये चीज आपको बताए थे, उसका यूज हमने यहाँ पे किया है। तो ठीक है, इसके जगह रूट पाई आएगा और वो रूट पाई हमने वन से मल्टीप्लाई कर दिए और वो बाहर निकाल दिए तो रूट पाई बाई थ्री ऐसा हो गया। और ये सॉल्व नहीं हो सकता, इसलिए इसको यहीं पे स्टॉप करना पड़ेगा। तो ये क्वेश्चन का यही रिजल्ट है, यही सॉल्यूशन है और फाइनली प्रॉब्लम यहीं पे कंप्लीट हो गया। उम्मीद करते हैं कि ये प्रॉब्लम आपको समझ में आया होगा। ये प्रॉब्लम आपको अपनी practice book में ज़रूर सॉल्व करके देख लेना चाहिए। ये इसके पहले एग्जाम में भी आया था। ये था INTEGRAL CALCULUS ये यूनिट का लेक्चर नंबर 29। इसके पहले के लेक्चर्स में हमने इसके जितने प्रॉब्लम्स लिए थे वो भी आपको स्टडी कर लेना चाहिए और इसके आने वाले दिनों में हम इसके और भी नंबर ऑफ प्रॉब्लम्स कवर करेंगे ताकि इसकी और अच्छे से प्रैक्टिस हो जाए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.